लाता है अन्न वो पसीना बहाकर, मुझे तो अपनी थाली में दिखता है भारत। मुझे तो अपनी थाली में दिखता है भारत। जी हाँ, हमारे देश में, देश का जो भारत का दिल है वो गाँव में बसता है और किसान हैं तभी हमारी थाली जो है वो रंगीन दिखती है। मुझे लग रहा है दुनिया में कहीं ऐसी नहीं दिखती है। सुनिएगा, मुझे तो अपनी थाली में दिखता है भारत, माता के दूध में मिलता है भारत। शायद एक भारत इकलौता ऐसा देश है जहाँ माँ अपने बच्चों को इतना प्यार करती हैं। माता के दूध में मिलता है भारत, पिता के प्यार में हंसता है भारत, चंदा मामा से मांगे कटोरी के दूध भात में मुझे दिखता है भारत। चंदा मामा से मांगे दूध भात की कटोरी में मुझे दिखता है भारत। टूटी सी झोपड़ियों में, टूटी सी झोपड़ियों में बसता है भारत, चौपालों की चर्चा में बसता है भारत। पुआल के बिछौने में सिमटा सा कुनबा, पुआल के बिछौने में सिमटा सा कुनबा, मुझे तो उस परिवार के प्यार में दिखता है भारत। मुझे तो उस परिवार के प्यार में दिखता है भारत, दिखता है भारत। और मुझे भारत कहाँ कहाँ दिखता है सुनिएगा। कल कारखानों की कलकल में भारत, कल कारखानों की कलकल में भारत, मंगलयान और चंद्रयान में भारत। मंगलयान अभी साइंस के क्षेत्र में भी, विज्ञान के क्षेत्र में भी हमारा देश कितना तरक्की कर लिया है। कल कारखानों की कलकल में भारत, मंगलयान और चंद्रयान में दिखता है भारत। सागर को रोकने का हौसला है जिनमें, सागर को रोकने का हौसला है जिनमें, मुझे तो, मुझे तो उन मजदूरों में दिखने, दिखता है भारत। गगनचुंबी इमारतें बनाई है जिसने, मुझे उन मजदूरों में दिखता है भारत। मुझे उन मजदूरों में दिखता है भारत। और कहाँ कहाँ दिखता है भारत देखिएगा। सुहागिनों के सिंदूर में, सुहागिनों के सिंदूर में दिखता है भारत। पायल की छमछम में बसता है भारत, पायल की छमछम में बसता है भारत। चला रही बस ट्रेन, चला रही बस ट्रेन उड़ाती वायुयान है, मुझे तो उन बेटियों के हौसलों में दिखता है भारत। मुझे तो उन बेटियों के हौसलों में दिखता है भारत। अरविंद नेगी जी, मैं आपको नमन करती हूँ। कवि राम भगत नेगी जी, मैं बहुत बहुत आपको नमन करती हूँ, स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। सनम नेगी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपको मेरी रचनाएं पसंद आ रही हैं। मैं माफ़ी चाहूँगी। हाँ।
थोड़ा बैठने में दिक्कत हो रही थी, माफ़ करिएगा। सुनिए, और मुझे कहाँ दिखता है भारत, आगे बताती हूँ। साफ सुथरी गलियों में बसता है भारत। कहते हैं ना कि भारत का दिल वो गांव में बसता है, गलियों में बसता है, मोहल्ले में बसता है। साफ सुथरी गलियों में बसता है भारत, सफाई कर्मियों के पसीने में दिखता है भारत। आपने देखा होगा कि हम लोग दो साल से लगभग दो साल से ज़्यादा हो गया ये कोरोना नामक महामारी से जूझ रहे हैं। इसके साथ और भी कई बीमारियां आई गई और सब लोग घरों में बैठे रहे, अपने जान जोखिम में कोई नहीं डालना चाहता था। लेकिन कुछ लोग हमारे देश में ऐसे थे जो अपनी जान जोखिम में डालकर और हमारी सेवा में लगे रहे, अपनी ड्यूटी में लगे रहे, अपनी सेवा देते रहे, जिसमें सफाई कर्मी हैं, पुलिस वाले हैं, हमारे देश के जो डॉक्टर हैं, नर्स हैं, मैं उनको सैल्यूट करती हूँ, उनको नमन करती हूँ और उनके लिए पंक्तियाँ समर्पित करती हूँ। सुनिएगा। साफ सुथरी गलियों में बसता है भारत, सफाई कर्मियों के पसीने में दिखता है भारत। अपनी जान जोखिम में डालकर, अपनी जान जोखिम में डालकर दूसरों की जान बचाने वाले डॉक्टर और नर्सों में मुझे दिखता है भारत। डॉक्टर और नर्सों में मुझे दिखता है भारत। और अंत में कहना चाहूँगी, मुझे और कहाँ दिखता है भारत? मुझे मेरी कविताओं में दिखता है भारत। मुझे मेरी कविताओं में दिखता है भारत। सभी देश प्रेमियों में दिखता है भारत। लिखती हूँ दिल से, लिखती हूँ दिल से, सुनाती हूँ दिल से, लिखती हूँ दिल से, सुनाती हूँ दिल से, मुझे तो आप सब के प्यार में दिखता है भारत। मुझे तो आप सब के प्यार में दिखता है भारत, दिखता है भारत। जी बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके साथ एक मुक्तक है, कभी आग में जलो तो पता चले। अदिति भारद्वाज मेरी पुत्री जुड़ गई हैं, स्वागत करती हूँ बेटा आपका। और kinnaur AbTak न्यूज़ चैनल मैं आपको नमन करती हूँ, स्वागत करती हूँ और धन्यवाद भी देती हूँ कि मुझे इतने समृद्ध पटल पर आने का मौका मिला। आशीर्वाद बनाए रखिए, प्यार बनाए रखिए। हाँ, मैं आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस लाइव को शेयर भी करते रहें ताकि और लोगों तक भी मेरी रचनाएं पहुँच सके पहुँच सके। तो अनुरोध है, सुनिएगा। कभी आग में जलो तो पता चले, कभी बर्फ में पिघलो तो पता चले, कभी आग में जलो तो पता चले, कभी बर्फ में पिघलो तो पता चले, जो खड़े हैं सीमा पर दुश्मनों के यमदूत बनकर, उनकी जगह एक दिन खड़े रहो, उनकी जगह एक दिन खड़े रहो तो पता चले, उनकी जगह एक दिन खड़े रहो तो पता चले। जी बिल्कुल, हम अपने देश के सैनिकों के लिए ये कहना ही चाहूँगी। और अब मैं आपको अगली रचना से जोड़ना चाहूँगी, जो मेरी रचना हिंदी के लिए है। और सब श्रृंगार सुना लागे। जी हाँ, हम कितना भी श्रृंगार कर लें लेकिन एक बिंदी के बिना हमारा श्रृंगार अधूरा रहता है। ठीक उसी भांति हिंदी के बिना भी जो भी मेरा हमारा साहित्य, हमारी भाषा है, बोलियाँ हैं, वो अधूरी हैं। सुनिएगा। सब श्रृंगार सुना लागे जब माथे ना हो बिंदी, जोड़ा जिसने जन जन को वो है मातृभाषा हिंदी, वो है मातृभाषा हिंदी। ये आत्मजा है संस्कृत की, ये आत्मजा है संस्कृत की, लगे मीठी और सुगंधी, लगे मीठी और सुगंधी, पहचान है हिंदुस्तान की, ये है मातृभाषा हिंदी, ये है मातृभाषा हिंदी। अशोक कुमार शर्मा जी, मैं नमन करती हूँ आपको, आशीर्वाद बना रखिए। अदिति भारद्वाज मेरी बेटी, आशीर्वाद प्यार बनाए रखो, जुड़े रहो। सुनिएगा। हाय हेलो को नहीं जानूं, सब प्रणाम कर लो जल्दी, मिश्री के जैसी मीठी, ये है मातृभाषा हिंदी, ये है मातृभाषा हिंदी। चाहे रहो अमेरिका इंग्लैंड, चाहे रहो अमेरिका इंग्लैंड, दिल में संजोए रखो हिंदी, दिल में संजोए रखो हिंदी, ममता का एहसास दिलाए, ये है मातृभाषा हिंदी, ये है मातृभाषा हिंदी। कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कश्मीर से कन्याकुमारी तक फैला इसका आंचल है, माध्यम है संपर्क सूत्र है, माध्यम है संपर्क सूत्र है, जन जन के लिए अमृत जल है, जन जन के लिए अमृत जल है। हिंदुस्तान की भाषा है ये, हर दिल में समाई है हिंदी, हर दिल में समाई है हिंदी, अपनों के बीच सम्मान को तरसे। जी हाँ, ये सच्चाई है कि आजकल लोग हिंदी बोलना अपने शान के खिलाफ समझते हैं, अपने बच्चों से अंग्रेजी में ही बातें करते हैं। तो सुनिएगा, अपनों के बीच सम्मान को तरसे, ये है मातृभाषा हिंदी, ये है मातृभाषा हिंदी। आओ हम सब प्रण लेते हैं, कदम बढ़ाते हैं मिल जल्दी, मान सम्मान गौरव बढ़ाना है, ये है अपनी मातृभाषा हिंदी, ये है अपनी मातृभाषा हिंदी, मातृभाषा हिंदी। जी बहुत बहुत धन्यवाद। और आप अपने अगली रचना से जोड़ना चाहूँगी शनम नेगी जी, स्वागत है आपका, आशीर्वाद बनाए रखिए और लाइव को शेयर भी करते रहिए। सुनिएगा, एक मुक्तक से अगले रचना की तरफ आपको ले चलती हूँ। किया गुमनाम मुझको नाम अब तुम भी नहीं लेते, किया गुमनाम मुझको नाम अब तुम भी नहीं लेते, भरी महफिल में हमदम साथ मेरा क्यों नहीं देते। मैं तेरी ही पुजारन हूँ, बात मेरी मान जाओ तुम, मैं तेरी ही पुजारन हूँ, बात मेरी मान जाओ तुम। मेरे विश्वास का मन का हमेशा तोड़ क्यों देते? मेरे विश्वास का मन का हमेशा तोड़ क्यों देते? राजकुमारी नेगी जी, स्वागत करती हूँ बहन आपका, आशीर्वाद बनाए रखिए। चली हूँ राह अनजाना है, मंजिल मिल ही जाएगी। चली हूँ राह अनजाना है, मंजिल मिल ही जाएगी। तुझे चाहूँगी जब तक जहाँ मेरी निकल न जाएगी। तुझे चाहूँगी जब तक जहाँ मेरी निकल न जाएगी। बहुत पछताओगे तुम मुझको भुला भी नहीं सकते। बहुत पछताओगे तुम मुझको भुला भी नहीं सकते। तेरी यादों में अपनी जिंदगी यूँ गुजर ही जाएगी। तेरी यादों में अपनी जिंदगी यूँ गुजर ही जाएगी। कवि राम भगत नेगी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आप मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं, आभारी हूँ आपकी। और आप सभी श्रोताओं को दिल से आभार व्यक्त करती हूँ। आप लोग जुड़े रहिए, आशीर्वाद बनाए रखिए। बरस बीते हैं कितने पर नजर कहीं तुम नहीं आए। एक तस्वीर है दिल में जो धुंधली सी नजर आए। करूँ सजदा मैं रब से आज से विश्वास ना टूटे। प्रेम तो दिल से दिल का सौदा है, खैरात नहीं आए। प्रेम तो दिल से दिल का सौदा है, खैरात नहीं आए। संजय चौहान जी, मैं स्वागत करती हूँ आपको, आपका और नमन करती हूँ। आशीर्वाद बनाए रखिए, प्यार बनाए रखिए। और जो हमारी अगली रचना है वो मैं अपने देश के एक एनडीआरएफ के जवानों को समर्पित करना चाहती हूँ। आपने भी देखा होगा, सुना होगा कि हमारे देश में जब भी कोई आपदा की स्थिति आती है तो तुरंत लोगों के जेहन में एक ही नाम आता है कि वो हमें बचाने आएंगे, और वो होते हैं एनडीआरएफ के जवान।
तो मैं अपनी ये रचना एनडीआरएफ के जवानों को समर्पित करती हूँ और मुझे पता है कि ये बहुत ही सम्मानित पटल है, विख्यात पटल है और कहीं ना कहीं कोई एनडीआरएफ के अगर जवान जुड़े होंगे और मुझे देख रहे होंगे तो उनको मैं एक नमन देती हूँ और अपनी ये रचना उनको समर्पित करती हूँ। कहीं ना कहीं मुझे विश्वास है कि रचना उन तक पहुँचेगी इस चैनल के माध्यम से। तो सुनिएगा। भगवान नहीं आ सकते धरा पर, भगवान नहीं आ सकते धरा पर, इसीलिए तो तुम्हें बनाया। पड़ी जरूरत जब विपदा में, सबने तुझे ही आवाज लगाया। आओ आकर जल्दी प्यारे, सबकी जान बचाना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना। जी हाँ, ये हमने देखा है और टेलीविज़न पर तो देखते ही रहते हैं कि लोग उनके एक एक जगह का वो कर ध्यान देते रहते हैं, अभी कहाँ तक पहुँचे एनडीआरएफ वाले, कब तक आएंगे, लोग मर रहे हैं, तो नज़रें बिछी रहती हैं उनके लिए। सुनिएगा। बाढ़ विभीषिका आए जब भी, या आ जाए प्रलय है भारी, बाढ़ विभीषिका आए जब भी, या आ जाए प्रलय है भारी, सब जन राहें ताक रहे अब, कोई सेवक भेजो हे त्रिपुरारी, सब जन राहें ताक रहे, कोई सेवक भेजो हे त्रिपुरारी। एनडीआरएफ की सेना को अपना दूत बनाना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना। अरविंद नेगी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। मेरी आवाज़ अच्छी लग रही है। वैसे मैं गाती नहीं हूँ, मैं ज़्यादातर ओजपूर्ण ही रचनाएं करती हूँ, लेकिन आपने मुझे सराहा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशीर्वाद बनाए रखिए। अपने जान की फिक्र नहीं है, त्याग समर्पण भारी, अपने जान की फिक्र नहीं है, त्याग समर्पण भारी, आकर जान बचा लो भैया, हाथ जोड़ है विनती हमारी। आओ जल्दी तुम आने में, आओ जल्दी तुम आने में, नाही देर लगाना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना।
राष्ट्रीय आपदा मोचन है ये, संकट मोचन का करते काम। राष्ट्रीय आपदा मोचन है ये, संकट मोचन का करते काम। पड़ी जरूरत जहाँ भी इनकी, लग जाते बिन किए आराम। पड़ी जरूरत जहाँ भी इनकी, लग जाते बिन किए आराम। वीर धीर हनुमान के जैसे, वीर धीर हनुमान के जैसे, कार्य पूरा कर जाना। सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना। सम्मान में सिर झुक जाता मेरा, सम्मान में सिर झुक जाता मेरा, गुण गाए सारा जमाना। सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना। आदरणीय कुसुम सिंह अविचल दीदी उपस्थित हुई हैं, मैं धन्य हो गई। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ दीदी, आपको नमन करती हूँ, आशीर्वाद बनाए रखिए दीदी। बहुत ही ओजपूर्ण रचनाएं करती हैं, इनकी पुस्तक भी प्रकाशित हो चुकी है, तो बहुत प्रभावित हूँ मैं, नमन करती हूँ। वीर धीर हनुमान के जैसे, कार्य पूरा कर जाना। सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना, सजन रे जल्दी आना।